Sabudana vada recipe, ना फूटेंगे ना ही तेल सूखेंगे, बहुत ही आसान तरीका है। Everyone, welcome back to our channel. आज हम बनाएंगे साबूदाना वड़ा। ये बहुत ही टेस्टी बनती है। इस तरह साबूदाना को भिगोकर बनाते हैं तो, तो चलिए शुरू करते हैं। ये क्रिस्पी साबूदाना वड़ा मैं किस तरह से बनाती हूँ, ये व्रत में भी आप खा सकते हो इसे बनाकर। ये तो नवरात्रि में स्पेशल है, बहुत सभी को बहुत पसंद आएगा इस तरह से आप बनाओगे तो। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं ये किस तरह से बताई हूँ, हर किसी को ये आ जाएगा और बहुत ही टेस्टी बनेगी। बस साबूदाना को भिगो कर ही करना, भूलना नहीं कि साबूदाना अगर भूल गए तो ये, अम, टेस्टी सा साबूदाना वड़ा नहीं बना पाओगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। एकदम क्रिस्पी साबूदाना वड़ा इस तरह ही बनेगा, ना ही फटेंगे ना तेल सूखेंगे और फूले फूले मस्त बनेंगे, क्रिस्पी एकदम कुरकुरे हैं ऊपर से, क्रंची। तो देखिए मैंने यहाँ पर क्या क्या लिया है वो अभी आपको मैं बताऊंगी। तो यहाँ पर वन फोर्थ कप मैंने ये भुना हुआ मूंगफली का पाउडर उसे दरदरा पीस लिया है और दो कप साबूदाना को भिगो कर रख दी थी रात भर। तो इसे किस तरह से भिगोना है, दो तीन बार साबूदाना को धो लेना रात को और फिर इसे पूरा पानी निथार लेना, फिर दो चम्मच ऊपर से पानी डाल देना, बस ढक कर इसे रात भर रख लेना। तो सुबह इस तरह मसलने पर ऐसा होना चाहिए, पूरा एकदम सॉफ्ट रहेगा। और यहाँ पर बता रही हूँ दो तीन चार पाँच हरी मिर्च है और दो चम्मच शक्कर और वन फोर टी स्पून जीरा। और ये है चावल का आटा वन फोर्थ कप, नहीं तो इसके जगह पर आप अरारोट पाउडर भी ले सकते हो। व्रत होगा तो आप अपने अनुसार कर सकते हो कि क्या लेना है, चावल का आटा या अरारोट पाउडर, ठीक है फ्रेंड्स। नहीं तो कोई भी जो, जो आप गेहूँ मतलब गेहूँ नहीं खाओगे, यहाँ पर तो हम बनाते हैं चावल के आटे से, अरारोट पाउडर से, बस इसी तरह मैं बनाई हूँ और ये मैं जिस तरह बनाई आपको बता रही हूँ। तो चलिए आगे और, और एक बॉयल पोटैटो, हाँ बड़ा बॉयल पोटैटो मैं ली हूँ। और क्या-क्या बताऊँगी, मतलब भूल गई होंगी तो आगे और बताऊंगी, ठीक है। तो यहाँ पर साबूदाना को मैं बड़े से पतीले में डाल दी हूँ और ये है वन फोर्थ कप मूंगफली पा-, मूंगफली का पाउडर, भुना हुआ मूंगफली का पाउडर, फिर वन फोर टी स्पून अमचूर पाउडर और एक दो, वन एंड हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी डाली हूँ। और एक बॉयल पोटैटो को तो मैश करके डाल दी हूँ और अरारोट पाउडर और ये सब जो जितना मिर्ची और दो चम्मच शक्कर और जीरा है इसे पीस लेंगे। अलग-अलग भी पीस सकते हो, ये एक साथ पीसोगे तो ऐसे पानी की तरह हो जाएगा क्योंकि शक्कर है ना। तो ये सारा पेस्ट ऐसे डाल देंगे, बहुत अच्छा बनेगा। ये चावल का आटा मैं यूज़ की हूँ, इसके जगह पर आप अरारोट या मैदा भी यूज़ कर सकते हो। तो ये सभी को पूरा मिक्स कर लेंगे और इसे हाथों से ही मस लेंगे, ठीक है। अगर दो कप साबूदाना है, अगर छोटा कप में मतलब दो कप लोगे तो छोटा पोटैटो लेना, बॉयल पोटैटो, और पोटैटो को ठंडा करके ही लेना, ठीक है। और उसमें ऊपर से अभी नमक भी डाल देंगे स्वादानुसार नमक डालेंगे, उपवास वाला आप नमक भी डाल सकते हो, ठीक है। अगर खाली ऐसा खाना चाहते हो तो सादा नमक भी, तो नमक भी स्वादानुसार डाल देंगे। और एक चम्मच ऑयल, ऑयल के जगह पर फास्ट में आप घी भी डाल सकते हो, ठीक है। इतना ही बस डाला जाता है। और मेज़रमेंट जो जो मैं ली हूँ वही सब उसी हिसाब से डालोगे तो परफेक्ट बनेगा। अमचूर पाउडर भी बताई हूँ, वन फोर्थ टीस्पून अमचूर पाउडर। अगर अमचूर पाउडर नहीं होगा तो उसके जगह पर आप आधा नींबू निचोड़ लेना, ठीक है। और शक्कर डालना भूलना नहीं। आप अपने अनुसार धनिया पत्ता भी डाल सकते हो, लेकिन मैं धनिया पत्ता नहीं डाली क्योंकि तलने पर पूरा काला काला हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए इस तरह पूरा मैं मसल ली हूँ सभी को और हाथों से पूरा ऐसे गोल गोल नींबू के साइज़ का या तो जो लड्डू के साइज़ का लेकर बस उसे चपटा करते जाएंगे। इसे आप डोनट के तरह भी बना सकते हो, मेंदू वड़ा के तरह भी, और ज़्यादा टाइम लगेगा इसलिए सब इसी तरह मैं साबूदाना वड़ा में बना ली हूँ। इस तरह मैं एक करके बनाई हूँ और देखिए देखिए ये मेंदू वड़ा की तरह ऐसे बीच में थोड़ा ऑयल लगा लेना, नहीं तो हाँ ऐसे ही ऑयल लगाओगे तो ये किनारे से फटेगा नहीं। बीच में से पहले ऐसा होल कर देना, फिर ऐसे साइड साइड से ऐसे दबा लेना तो परफेक्ट बन जाता है। ना टूटेगा ना फटेगा ना कुछ, ना ही तेल सूखेगा, बहुत मस्त बनेगा, बहुत टेस्टी बनेगी। आप इसी तरह बनाकर देखिएगा, ये जितना टेस्टी लगता है ना उतना साबूदाना भून कर जो वड़ा बनाते हैं ना वो ज़्यादा टेस्टी नहीं लगता है, मैं सच बता रही हूँ। तो इस तरह से आप बनाओगे तो बहुत स्वादिष्ट बनेगी और खाने का मन करेगा और पूरा मतलब ख़त्म हो जाएगा, पता नहीं चलेगा। तो सारा मैंने इस तरह बना लिया है, बीस पच्चीस पूरा, और छोटे छोटे लास्ट में दो बच गए थे तो पूरा उसको तेल गरम हुआ या नहीं, मूंगफली का मैं तेल डालकर पूरा तेल को पहले अच्छे से गरम कर लेने का, फिर मीडियम फ्लेम कर देना। फिर ये दो वड़ा में डालकर देखिए वो साबूदाना का, फिर इसे मैं निकाल ली हूँ। ये परफेक्ट है, एकदम क्रिस्पी बने हैं, ठीक है, ना ही फटेगा ना कुछ। तो इस तरह आप पहले सब बना कर रख लोगे साबूदाना, फिर तेल गरम करके इसे छान लेना, मतलब तल लेना। तो देखिए तो अभी मैं चार चार सब डाल रही हूँ क्योंकि कढ़ाई में जितना आएगा उतना भी डालना चाहिए। तो चार को मैंने डाल दिया है और ऐसे बबल्स आने तक अभी इसे पलटेंगे नहीं, कुछ नहीं, पूरा ये जब बबल्स धीमा हो जाएगा, स्लो हो जाएगा तो फिर उसे पलटेंगे। तो गोल्डन ब्राउन होने तक इस तरह आपको इसे तलना है और अपने आप ये फूलेगा। देखिए किस तरह फूला है और हल्का ब्राउन ही करेंगे, ज़्यादा ब्राउन नहीं कर देंगे क्योंकि जब हम इसे तल कर रखेंगे ना तो गर्माहट में थोड़ा और भी ये डार्क हो जाता है। इसलिए सा, साबूदाना ऐसा नहीं कि कच्चा रहेगा कि क्या, एकदम ये परफेक्ट रहता है। उबाला हुआ आलू तो रहता है और साबूदाना को पहले से ही हम मतलब सोख करके रखते हैं, तो बस ऑयल में जाते ही इसे दोनों तरफ ऐसे मतलब अपने आप ये हल्का ब्राउन हो जाएगा। फिर इसे भून कर इसे निकालोगे, तल कर इसे निकाल लोगे तो परफेक्ट होता है। ना ही फटा है, आपके सामने ही मैं कर रही हूँ, ना फटा है ना फूटा है ना कुछ, ना ही तेल सूखा है, एकदम मस्त बनता है। तो इस तरह आप बिना डरे इसी मेज़रमेंट से आप बनाइए, परफेक्ट बनेगा और बहुत ही टेस्टी बनेगी।
नए कोई व्यूवर्स भी देख रहे होंगे तो सब्सक्राइब कर लेना, चैनल को लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना यार। बहुत अच्छे से मन लगाकर, जी जान लगाकर बनाती हूँ। आप कमेंट भी कर दीजिए, क्योंकि कोई फुल वॉच नहीं करोगे, कमेंट नहीं करोगे तो फिर मैं आगे बनाऊंगी नहीं, इसलिए मन नहीं होता है। और ये नवरात्रि चल रहा है तो फास्ट में इसलिए बना रही हूँ, नहीं तो कंटिन्यू में बनाती हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए साबूदाना वड़ा किस तरह फूले फूले क्रिस्पी मस्त है। और इसे मैं अभी दो बैच तल कर निकाल ली हूँ। इसी तरह फूले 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 लग रहे हैं ना, एकदम ऊपर से क्रिस्पी। ऐसे आप करोगे ना एकदम क्रिस्पी लगेगा। और फिर जब ठंडा हो जाएगा तो थोड़ा सॉफ्ट होगा, अंदर से नरम रहेगा। बहुत ही मस्त लगती है, बढ़िया लगती है। इसे आप ग्रीन चटनी के साथ या टमाटो केचप के साथ भी खा सकते हो, मस्त लगेगा एकदम चटपटा। तो इस तरह अभी तीसरा बैच मैं डाल दे रही हूँ और फिर बाकी जितना बचा है इसी तरह मैं पूरा छान के तल के निकाल लूँगी। तो इस तरह मीडियम फ्लेम में ही ये करना, तो ज़्यादा स्लो भी नहीं कर देना, मीडियम फ्लेम में आराम से ये हो जाता है। तो देखिए जो डोनट की तरह, मेंदू वड़ा की तरह भी बनाई थी ना, वो भी नहीं टूटा, कुछ नहीं, परफेक्ट होगा। बस इसे बनाने में टाइम लगता है। तो इस तरह मैं एक ट्राई करके देख रही थी कि कैसे इस तरह भी बनता है, तो फूटा नहीं कुछ नहीं, एकदम परफेक्ट ये भी बनता है। तो आपको इजी लगेगा। तो इसी तरह एक नींबू के साइज़ का ले लीजिए, फिर उसको चपटा कर दीजिए तो फटाफट सब बन जाता है। और ऐसे डोनट की तरह करोगे, जो मेंदू वड़ा की तरह करोगे तो थोड़ा टाइम लगेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो बहुत ही मस्त क्रिस्पी साबूदाना वड़ा बनकर रेडी हो गया है। तभी मैं गर्मा गर्म सर्व कर दूंगी, एक तो ग्रीन चटनी के साथ चटपटा मस्त, ये एकदम बहुत बढ़िया लगेगी, या तो टमाटो केचप के साथ ऐसे ही खट्टी मीठी मस्त बनती है। बहुत स्वादिष्ट बनी है फ्रेंड्स, आप ज़रूर ट्राई करना। लास्ट का बैच मैं इसे तलने के लिए रख दी हूँ, सारा ख़त्म कर ली हूँ। अभी हाथ धो धोकर बस ये लास्ट वाला ये बैच जो मैं तलने के लिए रखी हूँ उसको छान कर मैं निकाल लूँगी और बस आपके लिए बता दूँगी, गर्मा गर्म एकदम सर्व कर दूँगी। तो इस तरह आप बनाइए और फास्ट में जो फास्ट करते हैं अपनी भूख मिटाइए। ठीक है फ्रेंड्स, ये Navratri Special sabudana vada बहुत ही आसान तरीके से मैं बताई हूँ, एक भी नहीं फूटा ना ही फटा है देखिए, और एकदम फूले फूले बने हैं, फूले भी हैं तो भी नहीं फटा है कितना देखिए। और वो भी डीप फ्राई में कर रही हूँ, बहुत परफेक्ट बना है। आप बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत पसंद आएगा आपको। ठीक है फ्रेंड्स, अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और अच्छी सी प्यारी सी कमेंट कर देना। कमेंट करने में तो पैसा ख़त्म नहीं होगा ना, तो कर दीजिए, अच्छा लगेगा तो। ठीक है, तो मुझे भी अच्छा लगेगा कि हाँ कमेंट तो किए कम से कम। सब्सक्राइब करने पर, लाइक करने पर, कमेंट करने पर नहीं जाएगा, कुछ ख़त्म नहीं होता है पैसा। ठीक है, तो अच्छा लगेगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना नए होंगे तो। ठीक है, शेयर ज़रूर करना, जो नए लोग होंगे ना उसे बनाने नहीं आता होगा ये साबूदाना वड़ा किस तरह बनाते हैं और तेल में फ्राई करते हैं तो फट जाता है, तो ये ना ही फटेगा ना फूटेगा, परफेक्ट बनेगा। Bye friend.